DAV PG college Dehradun के बीएड के एडमिशन स्टार्ट कर दिए गए हैं। आप अपना ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं। डेट दी गई है 8 दिसंबर 2021। इससे पहले एक वीडियो अपलोड की है, उसमें मैंने बताया आपको कि एक त्रुटि है, उस त्रुटि के बारे में बात करेंगे। लेकिन आपको अपना ऑनलाइन फॉर्म कैसे फिल करना है उसके बारे में आपको बता देते हैं। हो सकता है ये त्रुटि कल तक या परसों तक ठीक कर दी जाए, उसको आप देखते रहिएगा। देखिए, जब आप होम पेज पे आएंगे तो आपको यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाएगा अप्लाई ऑनलाइन। अप्लाई ऑनलाइन के नीचे आपको लिखा हुआ मिलेगा click here for MA, MSc, MCom, LLB and BEd semester first registration 2021-22। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने रजिस्ट्रेशन वाली स्क्रीन ओपन हो जाएगी। देखिए, यहां पर भी अभी वीडियो जो है अपलोड नहीं की गई है कि आप अपना रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। इसके अंदर भी अभी अमेंडमेंट किया जा रहा होगा, इसमें सुधार किया जा रहा होगा। आप देखेंगे आपको यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाएगा मोबाइल नंबर और पासवर्ड, यहां से आपको लॉगिन करना है। लेकिन अभी आपको लॉगिन करने से पहले अपने आप को रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के लिए आपको नीचे लिखा हुआ मिल जाएगा रजिस्टर here, इस पर आप क्लिक कीजिए ग्रीन कलर के टैब पर। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे नई स्क्रीन ओपन होगी, उस पर आपसे आपका मोबाइल नंबर पूछा जाएगा। आप अपने मोबाइल नंबर से ही अपनी लॉगिन आईडी बनाएंगे। मोबाइल नंबर डालिए, आपको जो भी पासवर्ड पसंद हो वो आप डालिए। कंफर्म पासवर्ड में सेम पासवर्ड डालिए, नीचे रजिस्टर्ड मी पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा, उस ओटीपी को आप डालिए, ओटीपी वेरीफाई कीजिए। वेरीफाई करने के बाद आपके सामने जो स्क्रीन ओपन होगी वो होगी कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन फॉर्म। यहां से आपको अपना फॉर्म स्टार्ट करना है, फिल करना। पहले नंबर पे पूछा गया have you pass the qualify exam from Uttarakhand oblique HNB Garhwal university, yes या नो। आगे बढ़ेंगे, दूसरे नंबर पर आपसे पूछा जाएगा आप उत्तराखंड के रहने वाले हैं या नहीं। यस और नो दोनों ऑप्शन यहाँ पर उपलब्ध हैं, आप दोनों में से किसी भी ऑप्शन से जा सकते हैं। तीसरे नंबर पर आपसे पूछा जाएगा कि आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट है उत्तराखंड का, यस या नो, दोनों में से किसी भी ऑप्शन से आप जा सकते हैं। जब आप ये कर लेंगे इसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट करना है। सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने पूरा रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं, ये आपको फिल करना होगा। इसके अंदर आपको सारी इंफॉर्मेशन अपनी डालनी होगी, अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे। देख लीजिए, पहले नंबर पर आपका नाम पूछा गया है, आपको अपना नाम डालना है। फिर जेंडर पूछा गया है, कैटेगरी पूछी गई है, यदि है तो आप सिलेक्ट कीजिए, नहीं है तो आप नो कीजिए। डेट ऑफ बर्थ आपको डालनी है, ईमेल आईडी डालनी है, ब्लड ग्रुप डालना है, अपनी मदर का नेम, फादर का नाम, फादर का मोबाइल नंबर, मदर का मोबाइल नंबर, पेरेंट की ईमेल आईडी, फैमिली की एनुअल इनकम आपको यहाँ पर फिल करनी होगी, state, pin code, permanent address. Permanent address के बाद आपसे लोकल एड्रेस पूछा जाएगा, नेशनलिटी पूछी जाएगी, रिलीजन पूछा जाएगा आपका। ये सारी इंफॉर्मेशन आप यहाँ पे फिल कर लीजिएगा। आधार नंबर भी यहाँ पे लिखा गया है, ये ऑप्शनल है, यहाँ पर एस्ट्रिक नहीं लगाया, इसके ऊपर आप डालना चाहें डाल सकते हैं, नहीं डालना चाहें मत डालिएगा। ड्यूरेशन ऑफ रेजिडेंस पूछी गई है उत्तराखंड में, यदि है तो आप डालिए, नहीं है तो मत डालिए। उसके बाद आपसे पूछा गया बोर्ड ऑफ यूनिवर्सिटी, यहाँ पे आप देख सकते हैं सीबीएसई है, आईसीएस है, यूके बोर्ड है, यूपी बोर्ड है, एचएनबी गढ़वाल यूनिवर्सिटी है, अदर है। यदि आपने अदर से किया है तो आप अदर सेलेक्ट कर सकते हैं और आगे उसका नाम आप फिल कर सकते हैं। पासिंग ईयर लिखा गया है, आपने लास्ट क्वालिफिकेशन कब पास की है, जो आपने एग्जाम दिया था क्या वो आप पास कर चुके हैं, उसके बारे में आपको लिखना होगा, यस या नो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। यहाँ पर आपसे रोल नंबर पूछा गया है और प्रीवियस इंस्टीट्यूशन का नाम आपसे पूछा गया है। नीचे आपको कुछ सवाल पूछे गए हैं, ये आप इसको देख लीजिएगा। इसके बाद आपसे यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूछी गई है, 10th 12th, आपकी ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन आप यहाँ पर फिल कर दीजिएगा। फिल करने के बाद अब आपको अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे। डॉक्यूमेंट अपलोड करने से पहले आप साइज देख लीजिए, यहाँ पे साइज दिया गया है। फोटोग्राफ आपका 50 KB का होना चाहिए, आपके सिग्नेचर 50 KB से ज्यादा नहीं होने चाहिए। आपको जो अपनी 10th की मार्कशीट अपलोड करनी है वो भी 500 KB से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, और जो सर्टिफिकेट आपको अपलोड करने हैं वो भी 500 KB से ज्यादा नहीं होने चाहिए। एक बार में आप सारी फाइलें सेलेक्ट करके इकट्ठा अपलोड करेंगे वो अपलोड नहीं होंगी, आपको एक एक फाइल सेलेक्ट करनी होगी, नीचे अपलोड वाले बटन पर क्लिक करना होगा और अपनी फाइलों को अपलोड करते चले जाना होगा। आपको पहले नंबर पर अपना फोटोग्राफ अपलोड करना है, फिर सिग्नेचर करना है, 10th की मार्कशीट दी गई है, सर्टिफिकेट दिए गए हैं, आपको अपने सर्टिफिकेट अपलोड कर लेने हैं। उसके बाद नीचे आपको रजिस्ट्रेशन का बटन मिलेगा, उस पर आप क्लिक कर लीजिए। आपके सामने ये मैसेज आ जाएगा, यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा are you sure you want to submit the merit registration form, यानी ये मेरिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म था, आप इसको ओके करेंगे। ओके करने के बाद आपके सामने देखिए सारा डाटा अवेलेबल हो जाएगा। यहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। ऊपर आपको अपना नाम और यहाँ पर मोबाइल नंबर मिलेगा, नीचे आपको और इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, यूजर आईडी लिखी हुई मिल जाएगी, आपका नाम मिल जाएगा, फादर नाम मिल जाएगा, आपने जो भी डाटा फिल किया उससे संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको मिल जाएगी। इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके जब आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखना होगा कहाँ पर आपको बीएड मिलता है लिखा हुआ, तो आपकी स्ट्रीम जो भी है बीएड की आपको वो सिलेक्ट करनी होगी। आप देखिए जब हम थोड़ा ऊपर जाएंगे आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा बीएड आर्ट ऑब्लिक कॉमर्स और बीएड साइंस। आपको जिसके लिए भी फॉर्म फिल करना होगा उसकी डेट आगे दे दी गई है, 17 दिसंबर 2021 लास्ट डेट दी गई है यहाँ पर। उसके सामने ही आपको देखिए पे हेयर का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने आपकी डिटेल ओपन हो जाएगी। इसको आप अच्छे से चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर जो फी अभी दी गई है वो 30 रुपए दी गई है, आपको वो 30 रुपए डिपॉजिट करने होंगे। उसको डिपॉजिट करने के अलग अलग मोड दिए गए हैं, तरीके दिए गए हैं, आप जिस भी तरीके से उसको डिपॉजिट करना चाहें आप कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आप देख लीजिए, यदि आप यूपीआई के थ्रू जाएंगे तो आपके 30 रुपए की जगह 41 रुपीज के आसपास जमा होंगे, और यदि आप नेट बैंकिंग से जाएंगे तो वहां पर भी आप देख सकते हैं। ये देखिए हम सिलेक्ट करते हैं, हमने यहाँ पर पीएनबी सेलेक्ट किया, आप देखिए यहाँ पर 50 रुपीज के आसपास आ गए हैं। आप ये सब चीज देख लीजिएगा, यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी गई है। लेकिन आप डेबिट कार्ड से जाइएगा, डेबिट कार्ड में आपके सिर्फ 30 रुपए ही डिपॉजिट होंगे। तो हम डेबिट कार्ड के थ्रू इसको पेमेंट को कर लेते हैं। देखिए हमने पेमेंट कर दिया है। पेमेंट करने के बाद यहाँ पर अब हमारे पास अप्लाई now का ऑप्शन आ गया है। अब हमको अप्लाई now से जाना है। जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक नई स्क्रीन ओपन हो जाएगी। जो ये स्क्रीन आपके सामने ओपन हुई है इसको आप देख सकते हैं, ये है एप्लीकेशन फॉर एडमिशन। यहाँ पे आपको देखिए पहले नंबर पे लिखा हुआ मिलेगा बीएड आर्ट ऑब्लिक कॉमर्स, क्योंकि हमने इसी की फी डिपॉजिट करी है। सामने आपको जो लिखा हुआ मिल रहा है वो है ग्रांड टोटल इन 12। ऊपर लिखा है qualifying subject mark oblique percentage for merit calculation for admission. यहाँ पर वो गड़बड़ है, वो त्रुटि है जिसके बारे में मैं आपसे बात कर रहा था। अभी लास्ट वीडियो में वेटेज के लिए पूछा गया था कि स्पोर्ट्स की कितनी वेटेज है, तो यहाँ पे आप देख लीजिए स्पोर्ट्स कैटेगरी की जो वेटेज यहाँ पर अभी दिखाई दे रही है मैक्सिमम के अंदर वो 5 पॉइंट दिखाई दे रही है। आपको अपना सर्टिफिकेट अपलोड कर लेना होगा। इसी तरीके से एनसीसी के लिए यहाँ पर 3 पॉइंट लिखे गए हैं मैक्सिमम, और एनएसएस के लिए भी 3 पॉइंट दिए गए हैं, और नीचे इसी तरीके से यहाँ पर और भी वेटेज दिए गए हैं, आप इनको देख लीजिएगा, यहाँ पर इनके मार्क्स दिए गए हैं। लेकिन इसके अंदर जो कंफ्यूजन है, कंफ्यूजन ये है कि आप देखेंगे यहाँ पे लिखा गया क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन मार्कशीट। यहाँ पर आपसे सिर्फ 12th की मार्कशीट अपलोड कराई जा रही है। आप यहाँ पर पीडीएफ में एक से ज्यादा फाइलें अपलोड नहीं कर सकते हैं, आपको जेपीजी में ही फाइल अपलोड करनी होगी। अभी क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन मार्कशीट यहाँ पे लिखा है, जबकि नोटिफिकेशन के अंदर कहा गया है कि आपको अपनी बीएड एंट्रेंस एग्जामिनेशन की मार्कशीट भी अपलोड करनी है और उसके साथ आपको 10th के, अंडर ग्रेजुएट के और पीजी के अपने सर्टिफिकेट अपलोड करने हैं। तो वो ऑप्शन यहाँ पर अभी कहीं पर भी उपलब्ध नहीं है, कहीं पर भी वो नहीं मिल रहा है। तो इसलिए आज तो आप इस फॉर्म को नहीं फिल कर पाएंगे। इसके अंदर अमेंडमेंट अभी किया जा रहा होगा, सुधार किया जा रहा होगा। जैसे ही अपडेट हो जाएगा उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। आप भी लॉगिन करके चेक करते रहिएगा। उसके बाद आप अपना मेरिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल कर लीजिएगा, आप यहाँ से अपना अप्लाई कर सकते हैं। देखिए ये इन्फॉर्मेशन थी DAV PG college के बीएड एडमिशन को लेकर, तो हो सकता है इन्फॉर्मेशन आपके काम की हो। तो चलिए फिर मिलते हैं, मिलते रहिएगा। Thank you.
चलिए जाते जाते नमस्कार, सत श्री अकाल, सबा खैर, thank you, धन्यवाद।